हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Dular में। तो बच्चों, हमारे पास है Class 4 का हिंदी बुक, Ch 8 है और इस चैप्टर का नाम है कुत्ता मेरा रखवाला। तो कुत्ते के बारे में दिया हुआ है। कई बार स्कूल से हमें कुत्ता पर लेख लिखने के लिए मिलता है और कुत्ता एक ऐसा जानवर है जिस पे हम भरोसा कर सकते हैं। कुत्ता एक वफादार जानवर कहा जाता है और सर्वप्रथम, जैसे कि हम लोग हिस्ट्री में पढ़ते आ रहे हैं, सर्वप्रथम इंसानों ने कुत्ते को ही पालतू बनाया था और कुत्ता जो है इंसानों के पास रहता है और उसकी मदद करता है, कई तरह से मदद करता है। अक्सर अनजान लोगों को देखकर वो भौंकने लगता है, घर वाले समझ जाते हैं कि कोई ऐसा व्यक्ति आया है जो कि अनजान है, तो फिर हम उसे देखते हैं और पता चल जाता है कि या तो अनजान है या जान पहचान का है। तो इस तरह से कुत्ता हमारे जीवन में कई तरह का अहम रोल निभाता है। तो इस चैप्टर में उसी से संबंधित दिया हुआ है, तो चलिए पढ़ते हैं। यहाँ पे दो बच्चे हैं, ठीक है, दो बच्चे हैं। कौन है? bhavesh ने अपने विद्यालय के चौकीदार से कुत्ते का बच्चा मांग लिया। bhavesh, bhavesh एक लड़का है, एक बच्चा है, जिसने अपने स्कूल के चौकीदार से एक कुत्ते का बच्चा, कई बार छोटे बच्चे होते हैं, कुत्ते के पिल्ले जो होते हैं, तो बच्चे लोग उनसे खेलना काफ़ी पसंद करते हैं, तो उसने मांग लिया उससे। माँ bhavesh की गोद में कुत्ते के बच्चे को देख बुरा मान गई, उसे अच्छा नहीं लगा। उसे सड़क पर रख देने के लिए कहा। छोटी बहन पुष्पा पिल्ले को देख उछल रही थी। बच्चों को पिल्लों के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता है, तो उसकी छोटी बहन पुष्पा जो थी उसे देखकर काफ़ी खुश हो रही थी। उसने माँ से कहा कि इसे हम पोसेंगे, मतलब पाल कर बड़ा करेंगे। माँ ने डांट कर कहा कि कुत्ता गंदा रहता है, सारा घर गंदा कर देगा, यह सड़क का जानवर है, घर का नहीं। कुत्ते को मतलब माँ जो है इस तरह से कुत्ते के बारे में बतला रही थी, उनकी ऐसा सोच था इसलिए वो इस तरह से बतला रही थी। bhavesh ने आंखें झुकाकर विनती की, माँ कुत्ता तो घर की रखवाली करता है, वह द्वार पर रहता है। जैसे कि उसकी माँ बतलाती है कि कुत्ता सड़क का जानवर है, घर का नहीं। तो फिर bhavesh जो है वो थोड़ा सहम जाता है और वह कहता है कि कुत्ता घर की रखवाली करता है और घर में नहीं रहता है, घर के बाहर द्वार पर रहता है। माँ ने जोर से कहा, अभी तो यह गोद में है, गोद से उतारो, मतलब तुम इसे गोद पे लेकर रखे हुए हो, इसे उतारो। उसी समय bhavesh के पिताजी आ गए, सब देखा और सुना। तो उसी समय कहीं से ऑफिस से या कहीं से भी उसके पिताजी आ जाते हैं, bhavesh के पिताजी, बात सारी बातें सुन लेते हैं। सबकी दृष्टि उन पर जम गई, मतलब वे सोच रहे थे कि पिताजी क्या फैसला देते हैं, उसकी मम्मी सोच रही थी कि वो क्या फैसला देते हैं।
वे बोल पड़े, bhavesh इसे कहाँ से उठा लाए? उन्हें जो बोलना था वो थोड़ा सा घुमा फिरा कर बोल रहे हैं, इसे कहाँ से उठा कर ले आए? तो क्या है जी, अपने विद्यालय के चौकीदार से मांग लाया हूँ। तो bhavesh बतलाता है, इस मोहल्ले में कोई कुत्ता नहीं है। bhavesh ने सिर झुकाकर बताया। उसे लगा कि हो सकता है कि उसके पिताजी उसे डांटेंगे, इसलिए वो सिर झुकाए हुए था। देखने में सुंदर है पर कुत्ता गंदगी में रहता है, अभी तो पिल्ला है। पिता श्री रमेश चंद्र ने कहा कि गंदगी में कुत्ता तो रहता ही है और अभी पिल्ला है मतलब छोटा बच्चा है, कुत्ते का बच्चा है, इसे सड़क पर रख आने के लिए कह रही हूँ, गंदा कुत्ता घर में रहेगा, माँ ने कहा। तो इस तरह की बातें सुनकर उसकी माँ को लगा कि हो सकता है मुझे सपोर्ट मिल जाए, इसीलिए वो बोलती है कि इसे सड़क पर रखाने के लिए कह रहा हूँ, गंदा कुत्ता क्या घर में रहेगा, इस तरह से। तो उसके पिताजी बोलते हैं, अभी तो एक बच्चा घर में आया है, इसे खाने पीने दो, इसे ठीक से पालो पोसो तो गंदा नहीं रहेगा, रखवाली भी करेगा, रहने दो। पुष्पा की माँ रमेश चंद्र, जो कि उसके हस्बैंड थे और बच्चों के पिता रमेश चंद्र ने समझाया। तो उन्होंने समझाया कि जो कोई अगर घर में आता है तो उसे पहले हम स्वागत करते हैं, स्वागत सत्कार करते हैं, उसके बाद जो है कोई बातें होगी तो पहले उसे कुछ खाने पीने के दे दो, और अगर सही से पाला पोसा जाए तो गंदा भी नहीं रहेगा, घर की रखवाली भी करेगा, इसीलिए इसे रहने दो। तो इस पर क्या होता है, यहाँ पे आगे पेज में दिया हुआ है, माँ ने मुंह फुला लिया, मतलब वह नाराज़ हो गई, उसे अच्छा नहीं लगा, लेकिन वो बोल भी नहीं सकती थी कुछ, इसीलिए वह नाराज़ हो गई। पर bhavesh और पुष्पा दोनों मन ही मन खुश हुए, पिल्ला घर में ही रह गया। बच्चे चाहते थे कि पिल्ला जो है घर में रह जाए और उसके पिताजी ने उन लोगों को सपोर्ट किया, उसका साथ दिया और कुत्ता जो है पिल्ला घर में रह गया। धीरे धीरे बड़ा होने लगा, तो ज़्यादा समय लगता नहीं, कुत्ते जल्दी बड़े हो जाते हैं। पुष्पा ने कुत्ते को मोती नाम से पुकारा, सभी मोती कहकर पुकारने लगे। वह मोती नाम सुनकर पास आने लगा, बात समझने लगा, रखवाली का काम भी करने लगा। अनजान व्यक्ति को देखकर भौं भौं करने लगता। bhavesh के बाग में तो किसी को घुसने नहीं देता था। यहाँ पे उस कुत्ते का नाम जो है रखा गया मोती, और मोती जब सबको सभी लोग उसको मोती मोती कहकर जब पुकारते थे तो उसको समझ में बात आने लगी कि मोती मुझे ही बुलाया जा रहा है, और वह मोती नाम सुनकर पास आ जाया करता था। बात समझ ल, समझने लगा था और रखवाली का काम भी करता था, अनजान व्यक्ति को देखकर भौंकने लगता था और यहाँ तक कि bhavesh का जो बगीचा था उसके अंदर किसी को जाने नहीं दिया करता था। एक बार अंधेरी रात में चोर आए, मोती ने सारे मोहल्ले को जगा दिया। चोर भाग खड़े हुए, चोरों की दाल नहीं गली, वे हाथ मलते रह गए। मोती को सभी प्यार करने लगे। और जैसे कि बतला रहा है कि एक दिन एक दिन रात में जो है चोर आया, लेकिन मोती ने भौंक भौंक कर सबको जगा दिया और फिर चोर का कुछ काम नहीं हो पाया, दाल नहीं गली, मतलब उसका काम नहीं हुआ और वे पछताते हुए वहाँ से चले गए। तो इस तरह से मोती जो है सबकी आंख का तारा बन गया, सभी उसे अच्छा मानने लगे। कुछ दिनों के बाद शिवरात्रि के अवसर पर रमेश चंद्र का परिवार देवघर चला गया। घर में ताले लग गए, द्वार पर मोती पहरा देने लगा। उस दिन वह रात भर जागता रहा। चोर आए और लौट गए। अब मोती इस तरह से प्रसिद्ध हो गया था और अपने कार्य में संलग्न था कि सामने से कोई भी चोर हो या कोई अनजान व्यक्ति हो, उसे घर में घुसने का हिम्मत नहीं होता था और नहीं वो घुसने देता था। लेकिन एक बार जो है पूरा परिवार कहीं दूसरे रिश्तेदार के यहाँ चला गया, तो फिर सामने से तो नहीं घुस सका चोर, चोरों को पता था, इसीलिए वे पिछवाड़े से जाकर घुस गए और पिछवाड़े से घुस गए, कोई आवाज़ नहीं हुई। मोती आगे के द्वार पर लेटा था। मोती को लगा कि हो सकता है कोई आए, इसीलिए वह आगे बैठा हुआ था, लेकिन ये लोग पीछे से घुस गया। उसे थोड़ी नींद आ गई थी, तो मोती उसको नींद आ रहा था और वो उस समय मतलब सो गया था थोड़ी देर के लिए। अचानक पीछे से आवाज़ आई। कुत्तों का नींद जो होता है वो छोटी सी आवाज़ से भी खुल जाता है। आवाज़ आई, उसकी नींद टूट गई, वह पीछे की ओर दौड़ा। मतलब उसे पता था कि पीछे से रास्ता है, इसीलिए वह पीछे दौड़ कर गया कि हो सकता है वहाँ से कोई घुसा हो। चोर निकल गए थे, मतलब उतनी देर में जब तक वह पीछे की ओर गया तब तक चोर निकल गए थे। नौ दो ग्यारह हो चुके थे, मतलब भाग गए थे। मोती ने उनका पीछा किया। चोरों ने उस पर पत्थर चोरों ने उस पर पत्थर चलाया। उसकी टांग में चोट लग गई, पर वह पेड़ों की याड़ में छिपकर चोरों के ठिकाने को देखने लगा और फिर धीरे धीरे लौट आया, मन मारकर लेटा रहा। तो यहाँ पे चोरों ने थोड़ी सी दिमाग लगाई और पीछे से घुसकर चोरी भी कर ली और चले गए। हालांकि जो है मोती उन लोगों का पीछा करने लगा और वह पता कर लिया कि उसका ठिकाना कहाँ है, उन लोग कहाँ छिपे हुए रहते हैं। उसने देख लिया और फिर वो जो है वापस घर के द्वार के पास आकर लेट गया। वह कुछ कर नहीं सकता था, इसीलिए वह मौके का इंतज़ार करने लगा। प्रभात में, मतलब सुबह में, रमेश चंद्र का परिवार लौटा। उन लोग सभी लोग आ गए। उन लोगों ने देखा कि पिछवाड़े से चोरी हो गई। पता चल गया कि पीछे से किसी ने चोरी की है। भीड़ लग गई, पुलिस आ गई।
मोती ने भौंक भौंक कर सबका ध्यान अपनी ओर आकृष्ट किया। तो मोती काफ़ी भौंक रहा था, सभी को पता चल गया कि ये क्यों भौंक रहा है। वह गली से होते हुए शहर के बाहर जाने लगा, मतलब वह एक रास्ते पे वो चलने लगा और सभी जो है उसके पीछे समझ गए कि मतलब ये कहीं ले जाना चाहता है, ये कुछ बतलाना चाहता है। पुलिस को यह इशारा समझ में आ गया, सभी उसके पीछे चलने लगे। वह शहर के बाहर पेड़ों के झुरमुट के भीतर पुराने मकान के निकट जाने लगा। चोर लोग जहाँ छिपे हुए थे या उनका जो अड्डा था उस जगह पे मोती जाने लगा। पुलिस ने शीघ्रता की उस खंडहर को घेर लिया। चोर पकड़ में आ गए, सारा सामान मिल गया। सभी मोती का नाम लेने लगे। bhavesh ने कहा, मोती मेरा सच्चा साथी है। तो चोर पक, चोर पकड़ा गया, इसीलिए मोती की सब तारीफ करने लगे। और bhavesh जो कि उसको लेकर आया था, बचपन से ही पाला था, तो उसने कहा कि मोती मेरा सच्चा साथी है। और पुष्पा क्या बोलती है, उसकी छोटी बहन, मैं इसे खिलाती हूँ, मैंने इसे मोती कहा है, यह मेरा रखवाला है, कि मैंने इसे मोती नाम दिया है, मैं इसके इसकी देखभाल करती हूँ। और माँ ने कहा मोती सबका रखवाला है, जो कि वह कुत्ते से नफरत किया करती थी, लेकिन उसका विचार बदल गया। और यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो गया है। अब यहाँ इसका अभ्यास दिया हुआ है, सबसे पहले मुहावरे दिया हुआ है, कई सारे मुहावरे हैं, इसको पढ़ लेना है आप लोगों को। इन शब्दों का लिंग निर्णय करें तो यहाँ पे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग सिर्फ बतलाना है, इसका वाक्य नहीं बनाना है। उसके बाद शब्द परिचय यहाँ पे दिया हुआ है, तो शब्द परिचय में आप लोगों को और आगे पढ़ने के लिए मिलेगा, क्योंकि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, ये सारी चीज़ जो है आप लोगों को विशेष करके पढ़ना है। तो अभी आप लोगों को संभव हो कि फोर्थ क्लास के बच्चे उतना ये सब नहीं जान पाएंगे, ये ग्रामर की चीज़ें, हिंदी ग्रामर की चीज़ें। उसके बाद जो है नेक्स्ट में क्वेश्चन नंबर फोर में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। तो यहाँ पे छः क्वेश्चन है और ज़्यादा कोई भारी क्वेश्चन तो होता नहीं है। तो आइए मैं आप लोगों को सारे क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो सबको सॉल्व करके दे देता हूँ।
यह चैप्टर एट का क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन नंबर टू, जहाँ पे शब्दों का लिंग निर्णय करने के लिए कहा गया है। तो यहाँ सभी शब्द जो है स्त्रीलिंग है, सिर्फ एक ताला जो है वो पुल्लिंग है। यहाँ पे देख सकते हैं ध्यान से और इसको आसानी से याद कर सकते हैं, क्योंकि एक ही शब्द ताला को याद करना है, बाकी सब तो स्त्रीलिंग है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। bhavesh के पिल्ले को माँ ने क्या कहा? bhavesh के पिल्ले को माँ ने कहा कि कुत्ता गंदा रहता है, सारा घर गंदा कर देगा। पिताजी ने क्या बताया? पिताजी ने बताया कि ठीक से पालो पोसो तो गंदा नहीं रहेगा। पुष्पा ने पिल्ले को क्या नाम दिया? पुष्पा ने पिल्ले का नाम मोती दिया। क्या मोती रखवाला बना? हाँ, मोती रखवाला बना। उसने चोरों को कैसे पकड़वाया? उसने चोरों को इशारा करके पकड़वाया। मानव किन किन पशुओं को पालतू बनाता है? मानव कुत्ता, बिल्ली, गाय, भैंस, बकरी, घोड़ा इत्यादि पशुओं को पालतू बनाता है। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके नेक्स्ट चैप्टर को, बचे हुए चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।